Hi friends, cookwithnishu में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं कि मानसून आ चुका है और मैं बनाने वाली हूँ monsoon special aloo ke pakode. ये बहुत ही इंस्टेंट बनेंगे और बहुत ही क्रिस्पी होंगे और बहुत ही फुले फुले बनेंगे। एक बार ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। और ये मानसून स्पेशल तो है ही, इस बारिश में एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे आलू ले लिए हैं, मैंने चार आलू लिए हैं। इसे हम पहले अच्छी तरीके से छील लेंगे। तो देखिए इसे मैंने अच्छे से छील लिया है। फिर हम लेंगे एक बाउल, बाउल में हम पानी ऐड करेंगे। फिर यहाँ पे मैं ले ले रही हूँ कद्दूकस। कद्दूकस से जिससे हम चिप्स कद्दूकस करते हैं उसी से हम अपने आलू को चिप्स की तरह काट लेंगे अपने पोटैटो पकोड़े के लिए, यानी कि आलू का पकोड़ा जो हम बनाने वाले हैं। तो देखिए इसे मैंने काट लिया है। अब इसे दो से तीन बार हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। ये साफ़ हो गया है। अब मैं ले रही हूँ एक बाउल। बाउल पे हम रखेंगे झन्ना। फिर इसके बाद मैं एक कप बेसन ले रही हूँ। बेसन को हम अच्छी तरीके से चाल लेंगे। मैंने बेसन को अच्छे से चाल लिया है। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे लूँगी दो चम्मच चावल का आटा। इसे भी हम अच्छे से चाल लेंगे। फिर हम अपने झन्ने को हटा देंगे। फिर इसके बाद यहाँ पे मैं लूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आपको जितना पसंद हो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। फिर इसके बाद हम यहाँ ऐड करेंगे ग्रीन चिली, यानी कि हरी मिर्च। मैंने दो ली है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। फिर मैं लूँगी एक चम्मच जीरा। फिर इसके बाद हम लेंगे मिर्च पाउडर, आपको जितना तीखा पसंद हो आप उस हिसाब से ले सकते हैं। फिर इसके बाद मैं लूँगी वन टीस्पून बेकिंग पाउडर, ये बहुत ही ज़रूरी है, इसे ज़रूर डालिएगा, इससे हमारे जो पकौड़े हैं क्रिस्पी बनेंगे। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे लूँगी अजवाइन। अजवाइन को मैंने अच्छे से क्रश करके डाला है। अब सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब इस स्टेज पे हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छी तरीके से फ्लफ़ी होने तक इसे अच्छे से फेंट लेंगे। तो देखिए हमें इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहे तब तक फेंटना है। थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके हम इसे अच्छे से फेंट लेंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें बिल्कुल भी लम्स अब नहीं है, ये अच्छी तरीके से फेंट गया है। हम अच्छे से फेंटने के बाद भी इसे एक से डेढ़ मिनट एक्स्ट्रा फेंट लेंगे ताकि जो हमारे पकौड़े हैं वो एकदम क्रिस्पी और फुले फुले हैं। तो देखिए ये अच्छे से फ्लफ़ी हो चुका है।
अब गैस पे कढ़ाई चढ़ाते हैं और कढ़ाई में तेल ऐड करते हैं। तो मैंने ऑयल डाल दिया है। ऑयल को हम अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। ये गर्म हो चुका है। एक स्पून तेल में निकाल रही हूँ और अपने बैटर में डाल रही हूँ। इससे हमारे जो पकौड़े हैं बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे, इसलिए इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो देखिए इसे मैंने डाल दिया है। अब आलू अब आलू को हम अच्छी तरीके से फ्राई होने के लिए धीरे धीरे एक एक आलू हम इसमें डालते जाएंगे। आलू डालते ही जैसे कि आप देख रहे हैं कितने अच्छे से फूल रहे हैं। अब इसे मैं दूसरी तरफ पलट लूँगी। हमें मीडियम हाई फ्लेम पे रखना है और एक एक मिनट बाद ही हम इसे पलट लेंगे। ये aloo ke pakode हैं और इसे मैंने चिप्स वाले से अच्छे से कद्दूकस किया है, इसलिए बहुत ही जल्दी तैयार होते हैं। हमें कोई इसे स्लो फ्लेम पे ज़्यादा टाइम तक रखना नहीं पड़ता है। एक से डेढ़ मिनट हम एक तरफ पलटेंगे, एक से डेढ़ मिनट दूसरी तरफ पलटेंगे और ये एकदम तैयार हो जाएंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये एकदम अच्छे से तैयार हो गए हैं। इसे थोड़ा सा और क्रिस्पी कर लेते हैं और क्रिस्पी जितना आपको पसंद है आप इसे कर सकते हैं। इसके बाद हम इसे निकाल लेते हैं तेल के बाहर और जो बाकी के पकौड़े हमने रखे हैं उसे हम धीरे-धीरे करके फिर से फ्राई कर लेंगे। तो चलिए इसे मैंने निकाल लिया है, दूसरे वाले भी हम डाल देते हैं। इसे भी हम एक-एक करके डालेंगे अच्छी तरीके से। तो देखिए आप जैसे देख रहे हैं ये अच्छी तरीके से फूल रहे हैं। इसे भी हम उसी प्रोसेस से एक मिनट बाद फिर से हम इसे उलट पलट लेंगे। तो चलिए ये अच्छे से फूल चुके हैं, इसे हम पलट लेते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं ये कितने फूले हैं और कितने अच्छे लग रहे हैं। मैं इसे आपको थोड़ा नज़दीक से भी दिखा देती हूँ। तो चलिए ये एकदम रेडी हैं। इसे भी हम उलट पलट के एक से डेढ़ मिनट बाद इसे भी निकाल लेते हैं और सारे पकौड़े को हम सर्व करने के लिए ले चलते हैं। तो देखिए मैंने इसे सर्व किया है। मैं इसे आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ ये कितना क्रिस्पी है और कितने अच्छे से फुला है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई रेसिपी के साथ। बाय।